Hello everyone, welcome to ARTS STUDY MEDE EASY. ARTS STUDY MEDE EASY में आपका बहुत बहुत स्वागत है। As you know that we have started political science series of class 6, this is the first lecture of chapter 8 that is rural livelihood. तो आज हम लोग एक नए चैप्टर को स्टार्ट करें जो क्लास सिक्स के Political Science का chapter 8 है, Rural Livelihood. इस चैप्टर में हम लोग ग्रामीण जीवन के बारे में देखेंगे कि गांव में जो लोग रहते हैं उनका जीवन स्तर कैसा होता है, वे लोग क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, कहाँ रहते हैं। ठीक है, काफ़ी सारे चीज़ें जो है चैप्टर में आपको डायरेक्ट नहीं मिलेगा, जैसे कहानी के माध्यम से बताया जा रहा है। Political Science में हम लोग ये देख रहे हैं कि एनसीईआरटी में काफ़ी सारी बातें जो है वो कहानी के माध्यम से बताई जाती है, तो आपको उन कहानी को सुन करके इमेजिन करना है, पढ़ के इमेजिन करना है कि अच्छा आखिर ऐसा होता होगा उनका लाइफ स्टाइल। ठीक, तो आपको थोड़ा बहुत एनालिसिस करना पड़ेगा। बाकी चलिए हम लोग इस चैप्टर में आगे देखते हैं कि क्या है। In the first chapter we looked at the many kinds of diversity in our lives. तो जो फर्स्ट चैप्टर था हम लोगों का अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी, तो उसमें हम लोग अपने जीवन में तरह तरह के डाइवर्सिटी के में जो होती है उसके बारे में स्टडी कर चुके हैं। We also explored how living in different regions has an effect on the work people do, the kinds of plants, trees, crops और things that become important to them. तो हम लोग ये भी देख चुके हैं कि कैसे रीजन का डिफरेंस यानी कि जगह का अंतर जो है लोगों के लाइफ पे इफेक्ट कर, आ, लोगों के जो लाइफ स्टाइल होता है उसको इफेक्ट करता है। वहाँ पे जो भी प्लांट्स होते हैं, जो ट्रीज होते हैं, जो क्रॉप्स उगाए जाते हैं, वे सब उनके लाइफ में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे कि फर्स्ट चैप्टर में हम लोग दो एग्जाम्पल देखे थे, एक देखे थे लद्दाख का और दूसरा देखे थे केरला का। अगर आपने पहले चैप्टर का लेक्चर नहीं देखा है तो उसको देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप पिछले सारे लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा और जो भी सब्जेक्ट्स है Political Science के अलावा geography को एक्सेस कर सकते हैं, History को भी एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपको हमारे लेक्चर्स की पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप पीडीएफ को भी ले सकते हैं। तो in this chapter we will look at the different ways in which people earn their living in village. तो इस चैप्टर में हम लोग देखेंगे तरह तरह का जो काम अपनाया जाता है गांव के लोगों के द्वारा, जिससे कि वे लोग अपना जीवन यापन करते हैं, तो उसको हम लोग देखेंगे। And here too as in the first two chapters we will examine whether people have equal opportunity to earn a living. तो हम लोग पहले जो दो चैप्टर्स थे उस, उसी के बेसिस पे जो है और, और मतलब एक तरह से क्या करेंगे, एग्जामिन करेंगे कि जो लोग होते हैं सब जगह के लोगों के पास क्या इक्वल अपॉर्चुनिटी है, क्या जो लोग गांव में रहते हैं उनके पास जो अपॉर्चुनिटी है, जो काम करने के लिए जो उनके पास सुविधाएं हैं, क्या वो शहर में भी है, क्या जो शहर में है वो गांव में है। तो अपॉर्चुनिटी जो है उसको हम लोग देखेंगे कि क्या अंतर है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ है। We will look at the similarities in the life situations and the problem that they face. तो हम लोग देखेंगे कि लाइफ स्टाइल में क्या क्या सिमिलरिटी है, क्या क्या प्रॉब्लम्स होता है वहाँ के लोगों का। तो स्पेशली इस चैप्टर में हम लोग Rural Livelihood को देखेंगे, जो कि ग्रामीण जीवन।
तो कलपट्टू विलेज, अब पता नहीं इसका तमिल में क्या प्रोनाउंसिएशन होगा, मुझे जहाँ तक लग रहा है कलपट्टू ही है। तो Kalpattu is a village that is close to the sea coast in Tamil Nadu. तो तमिलनाडु में समुद्र के किनारे जो है ये कलपट्टू नाम का गांव है एक। People here do many kinds of work. तो यहाँ के जो लोग हैं वो काफ़ी तरह तरह के काम करते हैं। As in other villages here too there is non farm work such as making baskets, utensils, pots, bricks, bullock carts etc. तो और एज इन अदर विलेजेस, जैसा कि दूसरे गाँवों में भी होता है, तो उसी तरह कलपट्टू गांव में भी नॉन फार्म वर्क होता है। जैसे कि नॉन फार्म वर्क भी होते हैं, जैसे कि मेकिंग बास्केट यानी कि टोकरी को बनाना, बर्तन को बनाना, पॉट्स को बनाना, ईंट को बनाना, बुलॉक कार्ट्स को बनाना, ये सब यहाँ के लोगों का नॉन फार्म वर्क है, यानी कि कृषि के अलावा ये वर्क यहाँ के लोग करते हैं। अब अब हम लोग आगे देखेंगे कि यहाँ के लोग कृषि करते हैं या नहीं करते हैं, वो बात का बात है। There are people who provide services such as blacksmiths, nurses, teachers, washermen, weavers, barbers, cycle repair mechanics and so on. तो यहाँ पे और जो लोग हैं वे लोग सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, यानी कि ऐसा जॉब जिससे लोगों को सर्विस दिया जा सके, जैसे कि ब्लैक स्मिथ यानी कि लोहार, नर्सेस, टीचर्स, धोबी, वीवर्स यानी कि कपड़ा बुनने वाले, नाई, साइकिल रिपेयर करने वाले, ये लोग क्या करते हैं, दूसरे को सर्विस देते हैं। There are also some shopkeepers and traders. तो यहाँ पे कलपट्टू गांव में कुछ दुकानदार लोग भी हैं, कुछ व्यापारी लोग भी हैं। In the main street which looks like a bazaar you will find a variety of small shops such as tea shops, grocery shops, barber shops, a cloth shop, a tailor and two fertilizers and seed shops. तो यहाँ पे जो नज़दीक में जो कलपट्टू गांव में जो एक छोटा सा मार्केट है जिसको बाज़ार बोला जाता है, तो वहाँ पे काफ़ी वैरायटी वैरायटी के छोटे छोटे दुकान दिखते हैं, जैसे कि चाय का दुकान, ग्रॉसरी का दुकान, नाई का दुकान, कपड़ों का दुकान, ठीक है, एक टेलर का दुकान है वहाँ पे, दो फर्टिलाइज़र यानी कि जो आ, क्या बोलते हैं खेत में जो डाला जाता है जिससे कि फसल का पैदावार होता है, इसका एग्जैक्ट हिंदी नहीं याद आ रहा है। उसके बाद बीज का दुकान, ये सब वहाँ पे है। There are four tea shops which sell tiffin. तो वहाँ पे चार ऐसे चाय के दुकान है जो टिफ़िन बेचते हैं। टिफ़िन में क्या क्या होता है, तो इडली, डोसा, उपमा, ये सुबह में वे लोग बेचते हैं, ठीक है। और स्नैक्स लाइक बड़ाई, बोंडा, मैसूर पाक इन द इवनिंग, पता नहीं ये सब क्या होता है, लेकिन इसको वे लोग इवनिंग में बेचते हैं। Near the tea shops in a corner lives a blacksmith family whose home serves as their workshop. तो टी शॉप के बगल में ही एक कोने में एक लोहार का फैमिली रहता है, ठीक है, जिनका काम क्या होता है, सर्व करना, उनका जो घर होता है वो एक तरह से वर्कशॉप होता है, यानी कि उनका काम का भी अड्डा वहीं होता है। वहाँ पे जिन, जिनको जो भी काम करवाना होता है वहाँ जाते हैं और उनका काम हो जाता है, लोहे से रिलेटेड जो भी काम होता होगा। Next to their home is a cycle hire and repair shop. उसी के बगल में, लोहार के घर के बगल में एक साइकिल हायर और रिपेयर शॉप है, यानी कि अगर आपको साइकिल चाहिए तो वहाँ से आप पैसे दे करके लेके जा सकते हैं, या आपको साइकिल का रिपेयरिंग करवाना है तो भी वहाँ पे करवा सकते हैं। Two families earn a living by washing cloth. वहीं पे दो ऐसे परिवार हैं कलपट्टू गांव में जो क्या करते हैं, कपड़े धो करके, लोगों का कपड़े धो करके अपना जीवन यापन करते हैं, यानी कि वो धोबी हैं। There are some people who go to the nearby town to work as construction workers and lorry drivers. कुछ ऐसे लोग हैं जो नज़दीकी जो है टाउन में, शहर में जाते हैं, वहाँ पे कंस्ट्रक्शन में जो भी काम करते हैं, मजदूर होते हैं, उनका वे लोग काम करते हैं और लॉरी ड्राइवर का भी काम वे लोग करते हैं। The village is surrounded by low hills. तो जो कलपट्टू गांव है वो किस चीज़ से सराउंडेड है, छोटे छोटे पहाड़ियों से सराउंडेड है। तो paddy is the main crop that is grown in irrigated lands. तो वहाँ पे जो भी इरिगेटेड लैंड है, यानी कि वैसे लैंड जो सिंचाई किए जाते हैं, तो सिंचाई वाले जो भी लैंड है वहाँ पे पैडी को उगाया जाता है, यानी कि धान को उगाया जाता है। Most of the families earn a living through agriculture. तो वहाँ पे अधिकांश जो फैमिली है कलपट्टू गांव में, तो उनका जो है एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है, वे लोग अपना जीवन यापन एग्रीकल्चर से ही, कृषि के कार्यों से ही करते हैं। There are some coconut groups around. वहाँ पे जो है कोकोनट का ग्रुप होगा, ग्रुप पता नहीं शायद फार्म को बोलते हैं एक तरह से, जहाँ पे कोकोनट ही कोकोनट दिखे। Cotton, sugar cane and plantain are also grown and there are mango orchards. तो वहाँ पे कॉटन, शुगर केन और केला, ठीक है, इन सब को भी उगाया जाता है। वहाँ पे आम के बगीचे भी हैं उस गांव में। Let us now meet some people who work in the fields in Kalpattu and see what we can learn about farming from them. तो हम लोग अब कुछ लोगों से मिलेंगे, उनसे कलपट्टू गांव के लोग से जो खेतों में काम करते हैं, उनसे हम लोग कुछ बातचीत करेंगे और वे लोग मतलब अपना एक्सपीरियंस बताएंगे कि क्या फार्मिंग से रिलेटेड उनका क्या जानकारी है, कैसे करते हैं, क्या करते हैं, वो सब हम लोग आगे देखेंगे। ये एक फोटो है, transplanting paddy is a back back breaking work. तो पैडी जो होता है वो एक तरह से पैडी को ये क्या किया जाता है, पहले बीज को छीटा जाता है, ठीक है, बीज जब बड़ा हो जाता है तो उसको वहाँ से उखाड़ करके फिर दूसरे खेत में लगाया जाता है। तो इस तरह से इस मेथड को ट्रांसप्लांटेशन मेथड बोलते हैं। तो इसको उखाड़ना मतलब निकालना और फिर दूसरी जगह ले जाके लगाना, ये कमर तोड़ देने वाला काम है। कमर तोड़ना यानी कि वो फ्रैक्चर वाला तोड़ना मत समझ लेना, कमर तोड़ना मतलब काफ़ी मुश्किल जॉब है।
तो अब थुलासी नाम के एक जो है महिला रहती है, उससे बातचीत किया जाता है। पता नहीं तुलसी है या थुलासी है, प्रोनाउंसिएशन ये तमिल वर्ड्स है तो मे बी रॉन्ग हो सकता है। अगर आप राइट प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं तो एग्जैक्टली कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं अलग अलग लिख करके। All of us here work on Ramalingam's land. तो तुलसी थुलासी जो है वो बताती है कि हम लोग जो भी हैं यहाँ पे रामालिंगम के खेत पे, फार्म पे काम करते हैं। He had twenty acres of paddy fields in Kalapattu. तो रामालिंगम के पास कलपट्टू में बीस एकड़ का धान का खेत है, मतलब ऐसा फील्ड है जहाँ पे धान लगाया जाता है। Even before I was married I used to work on paddy fields in my parental village. तो महिलाएं क्या होती है, शादी के बाद दूसरे गांव चली जाती है, यानी कि अपने हस्बैंड के यहाँ चली जाती हैं। तो वो बताती है कि शादी के पहले जब मैं अपने माँ बाप के यहाँ थी तो वहाँ भी मैं पैडी के खेतों में काम किया करती थी। I work from eight thirty in the morning till four thirty in evening and Karuthamma Ramalingam's wife supervises us. तो वो बताती है कि मैं सुबह के आठ बजे से शाम के साढ़े चार बजे तक काम करता हूँ खेतों में, और कारुथम्मा, ठीक है, कारुथ अम्मा, ठीक है, कारुथम्मा नहीं, ये कारुथ अम्मा जो कि रामालिंगम की वाइफ है, वो हमको क्या करती है, सुपरवाइज करती है, यानी कि डायरेक्शन देती है कि हाँ ये करो वो करो। तो ये रामालिंगम की वाइफ ये सब देखती है। This is one of the few times in the year that I find regular work. तो जिस महीने का बातचीत हो रहा है, यानी कि उस जब अपना स्टोरी बता रही होती है तो वो जिस समय में चल रहा होता है, तो बताती है कि अभी जो समय चल रहा है यही एक ऐसा समय है जिस टाइम हम लोगों को रेगुलर वर्क मिलता है, यानी कि रोज काम मिलता है। Now I am transplanting the paddy. When the plants have grown a bit, Ramalingam will call us again for weeding and then finally once again for the harvesting. तो वो बताती है कि अभी तो हम लोग पैडी जो है उसको ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, यानी कि एक जगह से उखाड़ करके दूसरी जगह ले जा करके उसको रोप देंगे। उसके कुछ समय के बाद जो है फिर से जब पैडी थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो रामालिंगम हम लोगों को बुलाएंगे। क्यों? क्योंकि उसमें खरपतवार जो उग जाते हैं, वीड्स जो उगते हैं, उसको उखाड़ने के लिए। और जब हम लोग उसको उखाड़ देंगे तो इस तरह से हम लोगों को काम मिलेगा। और फिर कुछ दिन बाद जब पैडी बड़ा हो जाएगा तो फिर उसको जब काटना होगा, हार्वेस्टिंग करना होगा, तो फिर से हमको रामालिंगम सर कॉल करेंगे और हम लोग आएंगे और ये सब काम को करेंगे। तो when I was young I could do this work with no difficulty. तो तुलसी बताती है कि जब मैं जवान थी तो मैं इन सब कामों को बिना मुश्किल के ही कर लिया करती थी। But now as I grow older I find bending for long hours with my feet in water very painful. तो बताती है कि जैसे जैसे मेरा उम्र ढलता जा रहा है वैसे वैसे क्या हो रहा है, लंबे समय तक झुक के काम करना और पानी में पैर रख के काम करना लंबे समय तक, ये थोड़ा दर्दनाक, मतलब दर्द भरा होता जा रहा है, मतलब मुश्किल होता जा रहा है। Ramalingam pays R S forty per day. Ramalingam जो है हम लोगों को एक दिन का चालीस रुपया देते हैं। This is a little less than what labourers get in my home village.
ये जो है ये चालीस रुपया देते हैं, ये कम देते हैं, ठीक है। मेरा जो जहाँ पे वो पहले काम किया करते थे उसका जो गांव था वहाँ पे इससे ज़्यादा दिया जाता था। But I come here because I can depend on him to call me whenever there is a work. लेकिन मैं तो उससे पूछा जाता ना कि आप यहाँ पे क्यों आती है जब कम पैसा मिलता है, तो वो बताती है कि अरे नहीं ऐसा बात नहीं है कि हम लोग यहाँ पे इसलिए आते हैं ताकि एक तरह से उनका खास आदमी बन चुके हैं कि इनको जब कभी भी काम होगा तो ये हम ही को बुलाएंगे। तो इस तरह से दोनों एक दूसरे पे क्या है, डिपेंडेंट है, इसीलिए वो वहाँ पे आती है। Unlike others he does not go looking for cheaper labour from other villages. तो बाकी लोग जो है वो क्या करते हैं, एक लेबर से काम करवा लिया, अगर वो चालीस रुपये में काम कर रहा है, अगर कोई दूसरा लेबर बोल रहा है कि नहीं मैं अड़तीस रुपये या पैंतीस रुपये में कर दूंगा या कर दूंगी, तो वो उसको हायर कर लेगा। लेकिन रामालिंगम के बारे में वो बताती कि वो वैसे नहीं है, वो चालीस रुपये देते हैं लेकिन जब भी काम होगा वो हम ही को बुलाएंगे, चाहे वो कम दे या ज़्यादा दे पैसा, उससे मतलब नहीं है, लेकिन काम तो देते हैं ना हम लोगों को। ऐसा नहीं है कि हाँ चलो कोई दूसरे गांव में चले गए कम दाम में लेबर ढूंढ के आए, ऐसे रामालिंगम नहीं है। तो एक तरह से वो रामालिंगम का तारीफ कर रही होती है। My husband Raman is also a labourer. फिर वो तुलसी जो है, तुलसी वो अपने हस्बैंड के बारे में बताती कि मेरे हस्बैंड भी एक क्या है, लेबर है। We don't own any land. तो बताते हैं कि जैसा कि अब हम लोग मजदूर हैं तो हम लोगों के पास कोई खेत नहीं है। During this time of the year he sprays pesticides. तो जिस समय का बात हो रहा है तो वो बताते हैं कि इस समय जो है उसका जो हस्बैंड रमन है वो पेस्टिसाइड्स को खेत में जो कीटनाशक को छींटा जाता है तो उसको छींटने का काम करते हैं। When there is no work on the farms he find work outside either loading sand from the river or stone from the quarry nearby. तो बताती है कि जब खेत का काम नहीं होता है, यानी कि खेतों में जब फसल जब लग जाए होते हैं, लग रहे होते हैं, तब उस टाइम काम तो होता नहीं है, फसल तो अपने आप बड़ा होता है। कभी-कभी उसका जब वीडिंग करना पड़ता है, तो जब काम नहीं होता है उसके पास, रामन रमन के पास, तो वो बगल वाले जो गांव है या when there is no work on the farm, तो बगल वाले गांव में या आसपास में यहाँ से बाहर जा कर के क्या करते हैं, वो सैंड को जो है, बालू को नदी में जो बालू का खनाई मतलब खनन होता है तो वहाँ पे काम करते हैं, बालू को खून करके और रिवर से, और उसको लोडिंग करने का काम करते हैं, या पत्थरों को क्या करना, क्वेरी करना नियर बाई में, इन सब काम वे करते हैं। This is sent by truck to be used in nearby towns to make houses. ये जो बालू और पत्थर है ये यहाँ से जो है लोड करके और नज़दीक के टाउन्स में भेजा जाता है, वहाँ पे लोग क्या करते हैं, इसका इस्तेमाल करके अपना घर बनाते हैं। Apart from working on the land I do all the task at home. Tulsi बताती है कि अपना जो है खेत पे काम करने के अलावा मैं घर के भी सारे काम को करती हूँ। I could food for my family, मैं अपने फैमिली के लिए खाना बनाती हूँ। Clean the house and wash cloth, घर को साफ करती हूँ, कपड़े को धोती हूँ। I go with other women to the nearby forest to collect firewood, मैं जो है अपने आस पड़ोस के औरतों के साथ, महिलाओं के साथ जो है नज़दीक के फॉरेस्ट में, जंगल में जाती हूँ और वहाँ से लकड़ियों को, लकड़ियों का गट्ठर जो है वो कलेक्ट करके लाती हूँ ताकि क्या हो उसे खाना को पकाया जाए। About one kilometre away we have a village borewell from where I fetch water. फिर तुलसी बताती है कि मैं यहाँ से एक किलोमीटर दूर जाती हूँ पानी के लिए और वहाँ से पानी लेकर के आती हूँ। My husband helps in getting material such as groceries for the house. वो बताती है कि मेरे जो हस्बैंड है वो मदद करते हैं इन सब कामों में, जैसे घर के लिए जो भी किराना सामान या ग्रॉसरीज जो भी है उसको लेकर के आने में वो मेरा मदद करते हैं। Our school going daughters are the joy of our lives. Tulsi बताती है कि मेरे ज़िंदगी में जो सबसे खुशी का चीज़ ये है कि हमारी जो बच्चियां हैं वो स्कूल जाती हैं और वहीं मेरे जीवन का एक तरह से मूल है, उन्हीं लोगों के लिए वो सारे काम को करती रहती है। Last year one of them fell ill and had to be taken to hospital in town. तो बताती है कि तुलसी की बेटी जो है पिछले साल बीमार पड़ गई थी और उसको जो है नज़दीक के टाउन में ले जाना पड़ा था। We had to sell our cow to pay back the money we borrowed from Ramalingam from her for her treatment. तो बताती है कि उन लोगों के पास क्या था ना कि जब वे लोग को काम मिलता है तभी वे लोग के पास पैसे आते हैं, तो बाकी टाइम जो पैसे वे लोग सेव करके रखे रहते हैं तो उसी से अपना घर चलाना होता है। तो उन लोगों के पास एक्स्ट्रा पैसा नहीं होता है, तो जब कभी भी बीमार पड़ता है वे लोग तो ट्रीटमेंट के लिए उन लोगों को कर्ज लेना पड़ता है। तो रामालिंगम से वो कर्ज लेकर के अपने बेटी का ट्रीटमेंट कराई थी, तो फिर बाद में रामालिंगम को कर्ज चुकाने के लिए उन लोगों को अपना गाय बेचना पड़ा था। As you saw in Thulasi's story, poor families in rural areas often spend a lot of time every day collecting firewood, getting water and grazing their cattle. तो जैसा कि आप तुलसी के स्टोरी में देखें, गांव में जो है पुअर फैमिलीज जो भी होते हैं उनका काफ़ी सारा टाइम तो इसी में चला जाता है, फायरवुड ले आना जंगल से जा कर के, पानी लाना, अपने मवेशियों को चराने ले जाना, इन सब कामों में भी उनका काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड हो जाता है। Even though they do not earn any money from these activity, they have to do them for the household. हालांकि उनको इन सब कामों में तो पैसा मिलता नहीं है, लेकिन अपने घर गृहस्थी को चलाने के लिए मजबूरन में उन लोगों को ये सब काम करना पड़ता है। The family needs to spend time doing this as they are not able to survive on little money they earn. तो जो परिवार ये सब काम करते हैं, जैसे लकड़ी लाना, पानी लाना, मवेशियों को चराना, ये सब काम उनको करना पड़ता है क्योंकि जो पैसे उनको मिलते हैं काम करके उतने से ही उनका गुजारा नहीं हो सकता है, उनका घर नहीं चल सकता है। तो कुछ एक्स्ट्रा ये सब काम जो है खुद से करना ही पड़ेगा क्योंकि काफ़ी कम पैसे उन लोगों को मिलता है काम करके।
Nearly two fifth of all rural families are agricultural labourers in our country. तो हमारे गांव में जो है लगभग टू फिफ्थ यानी कि टू बाई फाइव जो है सारे रूरल फैमिली जो है वो एग्रीकल्चर लेबरर्स ही हैं। There are some who are who have a small plots of land while others like Tulasi are landless. तो कुछ जो है उनके पास छोटा सा ज़मीन का टुकड़ा तो है, कुछ तो है जिनके पास वो भी नहीं है। Not being able to earn money throughout the year forces people in many rural areas to travel long distances in search of work. तो गांव में क्या होता है या जब भी फार्मिंग में क्या होता है, सालों भर का जॉब नहीं है ये, ये एक महीने का काम है, फिर दो महीना गया, फिर एक महीने का काम, फिर दो महीना। तो इस तरह से जब लोगों को रेगुलर वर्क नहीं मिलता है तो वो अगल बगल के एरियाज में चले जाते हैं कामों के सर्च में। This travel और migration takes people during particular season. और ये कब होता है? तो ये कुछ खास सीजन्स में ही होता है। जैसे जब खेत में प्लांटेशन हो गया, उसके बाद जब खाली वे लोग बैठे होते हैं तो बगल वाले टाउन में या कहीं भी चले जाते हैं काम के खोज में, वहाँ काम करते हैं। फिर जब खेतों में काम आता है तो वे लोग फिर वापस आ जाते हैं अपने गांव, फिर खेतों का काम निपटा करके फिर से वापस कहीं काम के सर्च में चला जाते हैं। ऐसा चलते रहता है गाँव में। तो इस lecture में इतना ही। Thank you for watching, stay tuned with us.